सब्सक्राइब कीजिए और दबाइए इस बेल आइकॉन को लेटेस्ट news सबसे पहले देखने के लिए।
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 आने से पहले सभी पार्टियां एक दूसरे पर हमलावर हैं और अपनी जीत की तैयारियां कर रही हैं। इसी बीच समाजवादी पार्टी अध्यक्ष akhilesh yadav ने BJP पर हमला बोला है। akhilesh yadav का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी OBC को जनसंख्या के अनुपात में उनका हक देना ही नहीं चाहती। आज ही akhilesh yadav ने अपने ट्विटर अकाउंट से एक पोस्ट लिखा। उसमें सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा कि भाजपा सरकार ने लंबे समय से चली आ रही OBC समाज की गणना की मांग को ठुकरा कर साबित कर दिया है कि वो अन्य पिछड़ा वर्ग को गिनना नहीं चाहती है, क्योंकि वो OBC को जनसंख्या के अनुपात में उनका हक नहीं देना चाहती। धन बल की समर्थक भाजपा शुरू से ही सामाजिक न्याय की विरोधी है। बता दें, इससे पहले कई बार akhilesh yadav ने यह बात कही है कि उन्हें पूरा भरोसा है इस बार प्रदेश से भाजपा का सफाया होने वाला है और उनकी पार्टी इस बार 400 सीटें लेकर आएगी। उन्होंने योगी सरकार पर हमला करते हुए यह भी कहा है कि चौवन महीने गुजर गए हैं, बस छह बचे हैं। जनता को अब जुमलेबाज सरकार नहीं चाहिए। उन्होंने भाजपा पर हमला कर यह भी कहा कि यह पार्टी ठग का साथ ठग का विकास करती है। सपा प्रमुख akhilesh yadav का कहना है कि यह सरकार गरीबों की झोपड़ी तोड़ रही है। ऐसे में सरकार को अपना लोगो भी बुलडोजर रख लेना चाहिए। साथ ही अखिलेश कहते हैं कि इस सरकार की वजह से जिन गरीबों के घर टूटे हैं, सपा उनका घर बनवाने में मदद करेगी। बता दें, अखिलेश लगातार योगी सरकार पर हमला कर पार्टी को अलग-अलग बात पर कटघरे में खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं।